चार चम्मच बेसन से बनाएँ एकदम नए तरीके की बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी जो आपको बहुत पसंद आएगी। आप उंगलियाँ चाटने को मजबूर हो जाएँगे। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर मिक्सी के जार में हमने एक मीडियम साइज़ के प्याज को छील करके ऐसे बड़े बड़े टुकड़ों में काट के लिया है। एक टमाटर है, टमाटर को भी हम ऐसे रफली चॉप कर लेंगे। इसमें डालेंगे छः से सात लहसुन की कलियाँ, दो सूखी लाल मिर्च और ये एक इंच अदरक का टुकड़ा है, उसे भी हम छील करके ऐसे मोटा मोटा काट के डालेंगे। एक दालचीनी का टुकड़ा, एक लौंग, चार पाँच काली मिर्च के दाने और बस इसे बढ़िया से ग्राइंड कर लेंगे। खड़े मसाले आप चाहें तो अपनी पसंद के और भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे पीस के रेडी कर लिया है। अब एक बाउल में हम लेंगे सिर्फ चार चम्मच के जितना बेसन। चुटकी भर हम इसमें अजवाइन डाल देंगे, साथ ही साथ चुटकी भर हींग और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। चुटकी भर हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। एक स्पून से हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। Then इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाइए क्योंकि हमें इसका गाढ़ा पेस्ट तैयार करना है। एक साथ पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो इसमें लम्स भी आ जाएँगे और जो पेस्ट है वो थोड़ा पतला भी हो सकता है। तो बस इसे अच्छे से फेंट लेना है। तो इसे दो से तीन मिनट तक बढ़िया से फेंटना है आपको, जिससे कि ये बैटर थोड़ा फ्लफ़ी हो जाना चाहिए। यहाँ पर कढ़ाई में मैंने पानी उबलने के लिए रखा है, ये लगभग दो ग्लास के जितना पानी होगा। और इसमें हम इस तरीके की ये छल छन्नी लेंगे जिससे हम पूरी वगैरह तलते हैं और फिर हम इसमें ये बैटर डालेंगे बेसन वाला और इस तरह से चला देंगे थोड़ा सा। तो स्पून या चमचे से हल्का हल्का चलाते जाइए तो ये इसमें इस तरह से गिर जाएगा। ध्यान रहे पानी उबलता रहना चाहिए। तो ये देखिए हमने पूरा बेसन इसमें डाल दिया और ये बढ़िया से बॉयल हो रहा है। ये जो बेसन है वो बढ़िया से सेट हो गया है, ये आप देख पा रहे होंगे। अगर आपको इसमें कुछ टुकड़े बड़े लग रहे हैं तो इस टाइम पे जब ये तैरने लगे आप इनको ऐसे कट कर सकते हैं कलछी से ही। ये देखिए पीसेज को थोड़ा छोटा कर दीजिए। तो यहाँ पर हमने इस तरह से इसे करने के बाद लगभग तीन से चार मिनट तक पकाना है या लगभग पाँच मिनट में ये अच्छे से कुक हो जाएगा। आप देख सकते हैं बढ़िया से सेट भी हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि कलछी की सहायता से इसे निकाल लेंगे। तो इस तरह से प्लेट में निकाल लीजिए। ये एक बहुत ही आसान तरीका है सब्जी बनाने का और सब्जी जो है वो इतनी टेस्टी बनेगी कि आप दो की जगह चार रोटी खा जाएँगे।
तो ये देखिए हमने निकाल लिया, गैस बंद कर देंगे। ये जो पानी है ये बहुत ही फ्लेवरफुल पानी है, तो इसे फेंकना नहीं है, इसे हम आगे इस्तेमाल करेंगे। उसी कढ़ाई को धो करके हमने उसमें डाला तेल, पाँच से छः बड़े चम्मच के जितना तेल आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हींग और जीरा डाल देंगे, भून लेंगे थोड़ा सा। फिर हमने जो प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक का पेस्ट तैयार किया था वो डाल देंगे और मीडियम आंच में अब हमें अच्छे से भूनना है। प्याज टमाटर को बढ़िया से भुनने दीजिए इसे। तो तेज़ आंच में नहीं भुनेंगे, मीडियम आंच में ही हम इसे बढ़िया से भून लेंगे। जब तक हमारा मसाला भुन रहा है, हमने यहाँ पर एक कटोरी में एक चम्मच हल्दी पाउडर और लगभग दो चम्मच धनिया पाउडर लिया हमने। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है, साथ ही साथ आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें नमक भी डालेंगे या फिर नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अच्छे से मिला देंगे और अब हम पानी डाल करके इसका पतला सा घोल तैयार कर लेंगे। तो ये जो घोल है ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखेंगे, थोड़ा सा पतला ही रखेंगे और बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए इसमें, इस बात का ध्यान रखें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, घोल हमारा तैयार है और इधर हमारा जो मसाला है वो भी अच्छे से भुन चुका है। अब ये जो मसालों का घोल हमने तैयार किया है वो हम इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसकी बढ़िया से भुनाई करेंगे जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ने लगे। तो आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, मसाले से तेल अलग होने लगा है, मसाला कैसे कढ़ाई में डांस कर रहा है। तो इस स्टेज तक आपको मसाले को भूनना है। अब ये जो पानी था उसका बेसन वाला वो हम इसमें ऐड करेंगे और ज़रूरत लगती है तो हम इसमें थोड़ा सा सादा पानी भी डाल सकते हैं। सब्ज़ी की जो ग्रेवी की थिकनेस है वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैंने इसमें थोड़ा पानी और डाला है। बस अच्छे से मिक्स करेंगे और ग्रेवी में बढ़िया सा उबाल आने देंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ग्रेवी में बढ़िया उबाल आ गया है। तो लगभग दो मिनट तक इसे इसी तरीके से उबलने दीजिए। Then इसके बाद ये जो हमने बेसन को इस तरह से पकाया है वो हम इसमें डाल देंगे। तो पूरा का पूरा ऐड कर दीजिए, बढ़िया से मिला दीजिए और मीडियम फ्लेम में लगभग तीन से चार मिनट तक इसे बेसन के साथ यानी कि मसाले के साथ अच्छे से पका लीजिए। फिर इसमें डाल दीजिए कसूरी मेथी, दो हरी मिर्च को मैंने इसे बीच से स्लिट करके डाला है, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो लगभग मैंने इसे तीन चार मिनट तक और पका लिया है।
और ये हमारी बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी बनके तैयार है। नमक मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नमक और ऐड किया है। नमक आप हमेशा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। सब्ज़ी हमारी जो है वो बन कर के बिल्कुल तैयार है। हमने गैस बंद कर दी है और इस गर्मा गर्म सब्ज़ी को हम निकाल लेंगे सर्विंग प्लेट में। सब्ज़ी बनाने का ये तरीका आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और एक बार इस तरह से सब्ज़ी बना कर के ट्राई भी ज़रूर कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनेगी। जब आपको कुछ समझ ना आए कि हम क्या बनाएं और कोई हरी सब्ज़ी ना हो, तब आप इसे बना सकते हैं। तो रेसिपी को ट्राई कीजिए, रोटी के साथ खाइए या चावल के साथ, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी कैसी लगी फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाबा एंड टेक केयर।